हेलो दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल अनील कुमार लेक्चर में प्रेंट्स आज के हम इस वीडियो में समझने वाले हैं सदिस और अदिस होता क्या चीज है तथा इनके गुड़नफल के बारे में भी सीखेंगे तो देखिए हम क्या पढ़ने वाले प्रेंट्स सद अदिस मतलब दिसा सहित जिसमें दिसा साथ साथ हो मतलब इसमें दिसा क्या होगी उपस्तित होगी ठीक है और अदिस मतलब जिसमें दिसा ना हो ठीक है और दोनों में क्या होगा परिमार होगा मतलब कोई न कोई उसकी वैल्यू होगी ठीक है उसका मान होगा अब इसे समझ आजने के लिए हम एक एक्जाम पल लेते हैं और उस एक्जाम पल के तुरूब आपन समझते हैं तो देखिए अपने के question दिया गया है A vector equal to I cap plus 2 j cap plus 3 k cap और b vector equal to friends to I cap minus j cap plus k cap ठीक है तो ए दो आपने को वेक्टर दिया गया है अब इन दोनों वेक्टर में अपने को सदिस गुड़नफल और अधिस गुड़नफल निकालना है तो देखिएगा सबसे पहले हम देखते हैं सदिस गुड़नफल क्या होता है और अधिस गुड़नफल होता क्या चीज है और इनको किस से प्रदरसित करते हैं ठीक प्रेंट्स तो ध्यान से देखिएगा सदिस गुड़नपल मतलब जिसमें दिशा हो अधिस गुड़नपल मतलब जिसमें दिशा ना हो तो यदि a cross b करेंगे तो यह क्या होगा अधीस होगा सदीस होगा क्या होगा प्रेंट्स सदीस तो यहां से आपको क्या समझ भाएं क्रॉस मतलब सदीस क्रॉस मतलब सदीस ठीक है प्रेंट्स और यदि a dot b करते हैं मतलब अदिश क्या फ्रेंट्स अदिश मतलब डौट को अपन बोलते हैं अदिश ठीक प्रेंट्स अब सबसे पहले हम सीखने वाले हैं कि आखिर अधिस्ट गुडणफल होता क्या चीज़ है अधिस्ट गुडणफल के बारे में यहीं पर आपका किलियर होगा सदिस और अधिस होता क्या चीज है ठीक है तो ध्यान से देखिएगा कि यदि हम अधिस गुड़न फल ग्याद करेंगे तो हमको कुछ महत्यपुल प्रोपर्टी याद रखनी पड़ेंगी वो प्रोपर्टी क्या है प्रेंटिस यदि i cross i.i करते हैं और यदि j.j करते हैं और यदि k.k करते हैं तो यह equal होगा oneท likelihood क्या होगी वन के एककड होगी और यहीं ज़िविए剛剛 यह जे क्रोस जे करंदें यह जे क्रॉस जे डॉट के कर दें यह के कर दें तो इन सब की वैल्यू किस्ट इककड होगीवrict 10 की मतलब जदें अलग लख से किया जाए मतलब जे का के सांथ के का आई के सांथ और के का जे के सांथ किया जाए तो उनका जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा सुन्ने होगा क्या होगा फ्रेंट्स सुन्ने होगा ठीक है और दी सेम सेम के सांथ किया जाए तो यह क्या होगा इक्वल टू व यह मतलब i i-cap plus 2 j-cap plus 3 k-cap dot 2 i-cap minus j-cap plus k-cap. टेके प्रेंट्स, अभी तो हमने बस question लिखा है, अब देखिए ध्यान से, अब multiply करते, इस i का गुड़ा, इस 2i के साथ करेंगे, तो i का i में गुड़ा होगा, वो होगे क्या 1, और 1 का 2 के साथ होगा, तो 2, क्या होग फ्रेंट्स, 2, तो देखिए इस प्रेकार से इसकी दिशा हट गई, जो i, j, k है, i, j, और k, एही दिशा को निर्देशित करती है, i, j, k, क्रमसा, x, y, z, दिशा को निर्देशित करते हैं, i, j, i, j, और k, जो है, वो क्या करते हैं, क्रमसा, x, x, y, z, दिशा को निर्देशित करते हैं, ठीक है, और यदि जिसमें, आइ, तो देखिए, यदि i का गुड़ा, 2, j, के साथ करते हैं, यहांपा रहा है, 2, and i का गुड़ा यदि j के सांथ करते होगा 0 इसे प्रकार i का गुड़ा इसके के सांथ करते तो भी होगा क्या fronts जी रो ही होगा थिक है क्योंकि other चीजों के सांथ करते हैं गुड़ा तो है क्या आता है? सुनने आता है Frens. ठीक है? तो देखिए, i का multiply हो चुका, इसी प्रकार हम 2j का multiply करेंगे, तो यदि 2j का multiply 2i के साथ करते तो हो जाएगा, क्या 0 को कि j का i के साथ करें, तो जायगा जीरो तो इसे लिखेंगे नहीं इसी परकार यह का expansion 2j का multiply minus j के साथ करें तो देखिए यह का j कैसा साथ क्या होगा वन और पर लॉन के साथ minus two तो यहां पर आन जाहे लगए मैंस का के साथ करते तो हो जाएगा about 3 तो ठीक का मल्टीफलाई ध्यान से देखी गई है तू आई के साथ करेगा आई करें अदर के साथ हो ठीक है सेम सेम ही एकड़स्ट करेगा वरन के लिए ठीक है अब यदि k का multiply j के साथ करें तो भी 0 क्योंकि अलग है and k का multiply k के साथ करें तो वो हो जाएगा 1 और 3 का multiply 1 के साथ करें तो हो जाएगा 3 क्या हो जाएगा friends 3 अब देखे 2 से 2 कट जाएगा यहाँ पर आया केवल प्लस 1 तो यहाँ पर हमने देखा था अधिस गुड़नफल तो अधिस गुड़नफल में हमने क्या पाया friends केवल और केवल इसमें परिमाण होता है मतलब केवल और केवल इसमें मान होता है इसमें दिशा नहीं होती यदि दिशा होती तो उसमें i, j, k होता ही जो की क्रम सा X, Y, Z को निर्देशित करता अर्थात इस एक्जाम्पल के तुरू हमें पता चला कि जो अधिस है उसमें केवल और केवल परिमाड होता है दिशा नहीं होती इसी प्रकार इसी क्रम में हम देख लेते हैं कि सदिस गुड़न फल होता क्या चीज है क्या इसमें सच में दिशा होती है और इसमें क्या परिमाड भी होता है तो इसे हम चेक करेंगे तो देखिए क्या चेक करने वाले सदिस गुड़न फल ठेक है प्रेंट सदिस गुड़न फल के लिए कोई प्रोपर्टी याद नहीं करने पड़ती सिंपल आप से सारडी खल करते बनना चाहिए सारडी खल करना मतलब देखे तो सदीस गुडन फल के लिए क्या होता है A x B ठीक है इसका सिंबल होता है क्रॉस सदीस का ठीक है तो देखिए इसको करने के लिए हम यही वाले कॉस्चन ले रहे थे ठीक है प्रेंट्स तो देखिए लिखते हैं क्वेस्चन को एध माइनस जे के प्लस ऐध यह अपना क्वेस्चन लिख गया अब देखो अब इसको हल कैसे करते हैं बेहदी असान तरीका है बहुत ही असान तरीका ठीक है सब कोई कर सकता है बस इस वीडियो को देखने के वाद ठीक है तो देखिए हम करने वाले एक ख्रॉस भी ठीक है तो इसे किस परकार से करते है accepting a skipping बी करते हैं सारणी की सायथ ऐसे क्या लेते हैं aj k को US किमान लेते हैं ठीक है planets aj k को इस फरकार लिखेंगे अब इसकी गुड हंक को तो इसका गुढ़ांग क्या है? 1, j है तो j का गुढ़ांक 2 और k, k का गुढ़ांग क्या है? 3 तो गुढ़ांक नीचे लिए ठीक प्रेंटस अब इसी प्रकार यहां से i का गुढ़ांक 2 तो 2, i के नीचे j का गुढ़ांक minus 1 तो minus 1 and k का गुढ़ांक 1, then 1 बस अवी से हल करना है यहां से अपना सदिस गुडन फल भी ग्याद हो जाएगा तो देखिए कैसे ग्याद करते हैं यहां पर क्या होता है फ्रेंट्स प्लस यहां पर होता है माइनस एंड यहां पर होता है प्लस यह चीद याई होप आपको याद होंगी ठीक है क्योंकि ये class 12 से पढ़ते हुए आप लोग आ रहे हैं ठीक है तो यहां से दी हम I cap लें क्याले आइक लें यहां से दी I cap लें तो यह वाला और यह वाला कट जाएगा ठीक है इसके आमने सामने वाली चीजे कट जाती है सिर्फ अपना बाचा 2 1 और माइनस 1 3 देखें मल्टिप्लाई कर 2 का 1 के साथ तो 2 और बीच में होता है माइनस और माइनस 1 का गुड़ा 3 के सांथ करेंगे तो यह हो जाएगा प्लास 3 ठीक है प्रेंट्स ए आई ले लिए अब इसी प्रकाल लेते हैं जे जे कहें में Holocaust – 2 होता है माइनस का ठीक है हर चीजी यहां पास माइनस की होगी ठीक है कि झριदी यह यह लेते हैं तो डे के सामने वाले सारी चीज़े कट जाएंगी ठीक है अब बचा कि had 1 1 2 1 का गुड़ा वन के साथ तो 1 और टू का गुड़ा थीरी के साथ तो तो माइनस सिक्स ठीक है फ्रेंट्स उसके बाद क्या होता है प्लस तो यहां पर लिखेंगे प्लस के कैप ठीक है अब देखेए अब देखेए प्लस के कैप लेती हुती यह वाली और यह वाली चीज़ कट जाएंगी बच्छिके बच का multiply minus one के साथ ते हो जाएगा minus one and two का multiply two के साथ ते हो जाएगा minus four ठेके प्रेंट्स ध्यान से देखिएगा यहां पर लिखते हैं उसी चीज को देखिए यहां पर two plus three मतलब five i cap तो यह हुआ five i cap and one में से minus six से जाएगा तो यह पर बजएगा minus five और minus five का multiply minus j के साथ होगा तो plus j cap ठेके प्रेंट्स इसी प्रकार minus minus one और minus four यह दिया गया minus one और minus four यह दोनों add होंगे तो minus five और minus five कके के साथ करेंगे तो minus five के तो देखिए यहां से अपने को पता चला कि इसका कोई न कोई परिमार्ट तो होता है कि साथ साथ इसमें दिशा भी दी गई है क्या दिशा दी गई फ्रेंट्स कि आई x की और निर्देशित करता है x x की और एंड जे यहां पर हमने देखा कि कैसे किसी सदिस में दिशा भी होती है और परिमाड भी होता है ठीक है और हमने यह भी देखा कि कैसे किसी अदिस में केवल और केवल परिमाड होता है दिशा नहीं होती तो I hope friends आपको ये वीडियो पसंद आई होगी यदि आपको ये वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को like किजेगा और चैनल को subscribe किजेगा जिससे इसी प्रकार की helpful वीडियो आपको time to time मिलती रहे So guys thanks for watching my video, please subscribe this channel, thank you friends